है गाई नमस्कार आप लोगों को टाप 10 क्लास के प्यारे से यूट्यूब फैंपर स्वागत है गाई जाज की लेक्षर में हम लोग बात करने वाले कच्छा बारा की भौतिक विज्ञान की प्यारे बच्चो आज की जो क्लास है वो काफी लंबी होने वाली है क्योंकि आज क अदि प्रकारों का आज के ही क्लास में लोग अधियन करेंगे प्यारे बच्छो यदि आज आप शुरू से लेके अंतक बने रहा गया है तो पूरे गारंटी के साथ कर रहे हैं 100% के सा रहे है प्यारे बच्छो कि आज की क्लास लेने के बाद आपका पांच नमबर यहां से पक्का हो जाता है प्यारे बच्छो पांच नमबर आज के ही क्लास से आपको पूछने वाले हैं प्यारे बच्छो तो चलिए लेक्चुर को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पर नए आये होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो पसंद आता तो व बड़ा करके देखने के लिए और दूरधरसी का मतलब होता है दूर कि वस्त् γों को नजदी करके देखने के लिए तो अगर में म्मोद्दा बात करें प्यारे बच्छो अभी हम सुच्मदर्सी के अंदर प्रवेस करेंगे जानेंगे क्या होता परन्द हम उससे पहले सुचमदर्सी का जो सिध्धान्त होता है वो अगर हम बात कर लें तो वहिया अगर सुचमदर्सी का सिध्धान्त सुचमदर्सी का सिध्धान्त तो अगर हम बात करें सुचमदर्सी के सिध्धान्त की तो सुचमदर्सी का सिध्धान्त ये होता है कि छोटी वस्तू, छोटी छोटी वस्तू का बड़ा प्रतविम प्राप्त करके दिखाना अब कैसे छोटी वस्तू का बड़ा प्रतविम मनाता है वो अभी हम बात करेंगे और जो दूर दर्सी का सिध्धान्त होता है प्यारे बच्छो वो दूर दर्सी का सिध्धान्त होता है दूर दर्सी का सिध्धान्त ये है कि अगर ये दूर इस्तित्वस्तु है तो दूर इस्तित्वस्तु को आपके नजदीक प्रतिमिम बना के दिखाना ही इसका क्या होता ह अब ये सब सारा process depend करता है प्यारे बच्चों darsan code पे किस पे depend करता है घ्र दर्सान code पे तो सबसे पहली heading आएगी इस chapter की या इस topic की अंतरगत कि भई या दर्सान code क्या होता है तो अगर हम बात करें कि जब हम किसी वस्थ को देखते हैं जब हम किसी वस्त को देखते हैं, जैसे ये वस्तु A और क्या हो गई, B हो गई, तो जब हम किसी वस्त को देखते हैं, तो वस्त को देखने पर हमारे आख पर एक कोण अंतरित होता है, उसे ही हम क्या करते हैं, दर्सन कोड करते हैं, यानि हम कह सकते हैं, प्यारे बच्चो, कि वस्तु द्वारा आख पर बना कोड़ दर्सन कोड़ कहलाता है क्या आप इतनी बात समझ पा रहे होंगे तो अगर हम परिभासा लिखना चाहे तो यह जरूर लिख सकते हैं कि वस्तु द्वारा आख पर बना कोड़ दर्सन कोड़ कहलाता है क्या कहलाता है भी है आख पे बना कोड कौण कहलाता है प्यारे बच्चो दर्सन कोड कहलाता है क्या इतनी बात आपकी clear हुई दर्सन कोड कहलाता है ठीक अब हम बात करते हैं इसी चैप्टर में most important सब्दरहने वाला है आवर्धन चमता जब भी आपके exam में पूछेगा किसी वहासा हम समझते हैं जिसे हम कैप्टल यम से ब्यक्त करते हैं ये एक बीमाही नरास होती है अब अधियान से दिखे का आवर्धन चमता का क्या होता है आवर्धन चमता होता है की चाहे इसकी आवर्धन चमता हो चाहे इसकी आवर्धन चमता हो प्रकासी क्यंत्री की आवर्ध चमता कहलाती है यानि कोई भी प्रकासी के अंत्र वस्तु द्वारा बनाएगे दर्शन कोड को कितना बड़ा बना सकता है वो उसकी क्या कहलाती है आवर्धन चमता कहलाता है या तो अगर हम दूसरे सब्द में बात करें तो दूसरे सब्दों में अगर दर्शन को आवर्धन कोड और वस्त द्वारा बना दर्शन कोड का अनुपात ही आवर्धन चम्ता का लाता है तो गाइस आवर्धन चम्ता को हम मैं इसमाल M नहीं Capital M से ध्यारा बच्चो जो कि होता बीटा अपान अलफा के बराबर होता है और बीटा क्या होता दोस्तो यंद्र की सहायता से वस्त को देखने पर जो दर्शन कोड बनता है मतलब जैसे मैंने इस मारकर को एक बार यंद्र से देख लिया जो कोड़ बना वो और एक बार बिना यंद्र का अगर हम इसको देख रहे हैं तब जो कोड़ बनता है उन दोनों कोड़ों के अनुपात को हम क्या करते हैं प्यार बच्छो आवर्धन चमता करते हैं अब हम चलेंगे सुचमादसी के बारे में जानेंगे पिर उसके बाद दूर्दरशी के बारे में जानेंगे दोस्तो पाँच नंबर का यह प्रेशना के एकजाम में पूछने माला है चलिए दिहान से देखते हैं सुचमादसी क्या होती हमने लिखा है कि यह है एक ऐसा यंत्र होता है जिसकी सहायता से निकट इस्तित वस्तु का बड़ा प्रतविम्प्राप्त किया जा सकता है यानि हम कह सकते हैं कि सुचमदर्सी एक ऐसा यंत्रोता है जिसकी सहायता से नजदीक रखी हुई वस्तुओं का बड़ा प्रतविम्ब प्राप्त करके देख सकते हैं यानि हम कहते अगर मारकर ये इतना छोटा है, इस मारकर को अगर हम सुचमदर्शी की सहायता से देखेंगे, तो ये मारकर काफी बड़ा दिखने वाला है, तो यही है पैरवच्चो देख सकते हैं, कि यह एक ऐसा यंत्र होता है, जिसकी सहायता से निकट इस्तित वस्तु का स इसके द्वारा जो सुछम वस्तूओं का प्रतिविम्ब होता है यानि हम कह सकते हैं कि जो सुछमदर्सी होती है उसके द्वारा जब छोटी वस्तु का प्रतिविम बनता है तो वो आभासी बनता है और क्या बनता है बड़ा बनता है प्यारे बच्चो और साथ में आप देख सकते हैं कि छोटी वस्तु का जो प्रतिविम है आभासी वो बड क्या देखा जा सकता है, क्या इतनी बात आपके, क्लियर हो गई होगी प्यार बच्चो, उम्मेध है का Jim क्यों सुछमदर्सी के बारे में समझना आगया होगा, यह कितने प्रिकार का ra B्रीकार का होता है? सबसे पहला होता है सरल सुछमदर्सी, सुचमदर्सी और दूसरा होता है संयुक्त सुचमदर्सी सबसे पहला होता है सरल सुचमदर्सी और दूसरा कौन सा होता है प्यार बच्छो संयुक्त सुचमदर्सी सरल सुचमदर्सी में क्या होता है हम उनको यहां पर समझ सकते हैं फिर नेक्ट टॉपिक में हम समझेंगे क सरल सुचमेदर्सी क्या होता है तो सरल सुचमेदर्सी एक ऐसा प्रिकासी क्यंत्र होता है जिसकी सहायता से हम निकट वस्तूओं को बड़ा प्रतवीम प्राप्त करते हैं इसे हम कभी-कभी आवर्धक लिंस भी कहते हैं सरल सुचमेदर्सी को हम क्या करते हैं प्यारे बच्छो आवर्धक लिंस आवर्धक का मतलब होता है बड़ा करके दिखाना किसी को जूम करके दिखाना जिसे आज कर हम लोग कैमरे में आप फोटो लेते हैं सेलफी लेते तो जूम करते नहीं तो जूम करने में क्या होता है कि प्रतिविम्हों को दिर बां होता जाता है क्या होता जाता बड़ा होता जाता है तो चै Caesar's सुछमेंदर्सी जो अन्जना होती है वह आपके इस बोड़ पे दिखाई पर रहा होगा प्यारे बच्वों सरल सुच्मदर्सी, बिलकुल سیम, ऐसा होता है, जब हम लोग छोटे थे बचमन में, जब Northwest str kal建itos कहीते थे तो में ऐसा था चोटा सा Durbin जैसा मिलता था तो उसे हम लोग कते थे- यह Durbin ने प्यारे बस्चों वह एकस्वत्रस के भात एंदर रहता है अब देखें इसमें क्या होता है इसमें एक धातु का गोला चल्ला होता है जिससे हम लोग उस हत्र आसानी से पकर सकती है प्यारे बच्चो आईए हम लोग देखते हैं कि ये आखिर होता कैसा तो प्यारे बच्चो ये देख सकते हैं कि जैसा आपको ये दिखाई पड़ाओगा देख रहे हैं ये जो पीला वाला भाग है प्यारे बच्चो यहां ऐसे अगर हम रख दें तो ये जो पीला वाला इसमें एक हथा लगा होता है जिससे हम लोग इसको क्या करते आसानी से पकड़ कर आगे या पीछे क्या कर सकते घसका सकते है। पीछे क्या कर सकते हैं, खिसका सकते हैं, पैर बच्चो, अब आप समझे जरासा, अब यह देखिए, ये जो अंदर ये काच लगा है, ये क्या होता है, ये एक उत्तरलेंस का होता है, कैसा होता पैर बच्चो, ये उत्तरलेंस होता है, और ये हरा वाला भाग आपको दिखाई लेंस लगा के बनाया जाता है जिसको आसानी से पकड़ने के लिए सुविधा जनक पकड़ने के लिए एक हथा लगा देते हैं बस यही इसकी समझना हो जाती है प्यारे बच्चो अब कारी क्या होता है अर्थात यह कारी कैसे करती है कारी करने से पहले हम जानेंगे क्रिया व सुचमदर्सी क्लियर हुई क्या हुई सरल सुचमदर्सी एक आवर्धक लेंस होता है जिसकी सहायता से हम लोग निकट वर्ती वस्तुओं का प्रतिपिम बज़ो है बड़ा प्राप्त करके देख सकते हैं प्यारे बच्चों अगर आप देख पार होंगे यह आपको कैमरे में साधान साथ सुचमदर्सी ले सकते हैं और वहां से आप देख सकते हैं प्रण भी मैं आपको सिध्धान्त बताऊंगा कि क्यों आखिर जब आप लोग कोई मुवी देखते होंगे कोई फॉरंसिक लेवाली मुवी आती हैं जैसे CID तमाम प्रेकार के सिरियल आते हैं तो ही लगी देती है से बार बार आगे करने पर पीछे करने पर आओ क्यों करता उसको समझते तब इसको हम बात में बात करेंगे तो समझे इसकी समझ गये यह क्या होता आपने यह समझ गया अब हम समझेंगे इसकी सिध्धान्त क्या होती प्यारे बच्चों तो नेक्स्ट करते हैं इसकी सिध्धhranth की इसकी बात क्या आती है सिध्धhranth की बें पहस्ट सिध्धhranth की प्रिंसिपल की तो सिध्धhranth क्या होता ध्यान्स समझदा सिध्hranth रहां है कि लिंश दोरा प्रतिवियूम का बनना इतल लेंश के दौरा प्रतिवियूमका देखें यहां पर जब कोई वस्तू उत्तर लेंस के प्रकासी केंद्र सी और मुख्य फोकस एवड happiness के मध्धि रखते हैं तो उस वस्तू का प्रतिविम्ब होता है उस वस्तू का प्रतिविम्ब आभासी और सबसे बड़ा बनता है प्यारे बच्चो यही इसका सिध्धान्थ है कि जब हम किसी उत्तरलेंस के मुख्य फोकस और प्रकासिक केंद्र के मध्य वस्तुओं को रखते हैं तो उस वस्तुओं का प्रतिमी सबसे बड़ा आभासी और सीधा बनता है प्यारे बच्चो अब पारी आती हैं हमको इसके सिध्धान्थ को करते हैं तो हम लोग सरल सुचमदर्सी को बार बार आगे और पीछे घसका कर बार बार आगे और पीछे घसका कर हम लोग यह प्रियास करते हैं हम लोग प्रियास यह करते हैं कि जो यह वस्तु है जिस वस्तु को हम लोग देख रहे हैं वह वस्तु इसके मुख्य फोकस और प्रकासी केंद्र के मध्ध आ जाए और जैसे ही वो वस्तु प्रकासी केंद्र और मुख्य फोकस के मध्ध आता है तो उस वस्त को अपरती में आभासी और सीधा और बड़ा बनने लगता है इसलिए बार बार हम लोग क्या करते हैं इसको आगे और पीछे की तरफ समायोजित करते हैं विवस्तित करते हैं क्या आपको समझ आया है प्यार बच्चुक सिध्धांत क्या होता है उम्मीद है कि आपको सिध्धांत समझ में आ गया होगा एक बार फिर से हम लोग इसको समझते हैं कि सिध्धांत क्या होता है क्योंकि यहीं सेम टू सेम सिध्धांत हमारा व और काफी बड़ा बनता है प्याले बच्चो तो इसी प्रकार जब हम लोग किसी सुचमदर्सी की सहायता से किसी वस्त को देखना स्टार्ट करते हैं तो सुचमदर्सी को आगे और पीछे घसका कर सुचमदर्सी को आगे और पीछे व्यवस्तित करके हम लोग यह प्यास करते हैं कि जो वस्तु है जो वस्तु है वो इस सुच में दर्शी के प्रकासिक केंद्र और मुख्य फोकस के मद्धे हो जाए जिससे उस वस्त का प्रतेविं असपर्ष्ट रूप से बड़ा आपको दिखाई पढ़ने लगे तो उम्मीद है प्यारे बच्चो कि आपको सिध्धान जरूरर समझनाया होगा और आज ये भी चीजे क्लियर हो गई होंगी प्यारे बच्चो कि आखिर क्यों हम जो बोला है उसको आप वीडियो की स्पीड को धीम करके आप वहां से नोट कर सकते हैं अब हम बाते करेंगे कि आखिर यार दोस्तों ये कार कैसे करता है तो कार क्या करता है तो बोला ना कि इसमें एक साधारन उत्तर लेंस लगा होता है तो गाईस दिखी एक साधारन हमने इस प्रकार समाय उजित किया कि इसके सामने कोई वस्तु AB है कोई वस्तु AB है जो कि मुख्य फोकस और प्रकासी किंद्र के मध्ध है मुख्य फोकस और प्रकासी किंद्र के मध्ध है कोई वस्तु AB है जिस वस्तु का प्रतिविम जो है A-डस और B-डस बनता है जो की आभासी और सीधा होता है प्रतिवी बनने का नियम क्या होता है कि यहां से एक प्रकास किर्णे मुख्यच के समानतर आप्तित होती जो की मुख्य फोकस होकर जाती है और एक प्रकास किर्णे आगे नहीं मिलने वाले हैं इन दोनों प्रकास किर्णे लोग हमने पीछे की तरफ बढ़ा है तो जो प्रतिविम मनता है वो A-S और B-S प्राप्त हो जाता है तो प्यारे बच्चों सेम इसी इस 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 प्रकार आपका ये सुछमदर्सी भी बिवहार करता है जैसे ही हम लोग क्या करते हैं जब किसी वस्त को देखना रहता है तो इस सुछमदर्सी को आभासी और बड़ा प्राप्त होने लगता है तो यह है प्यारे बच्चों इसकी सिध्धान्त और क्रियाविजी दोनों है अब हम समझेंगे इसकी आवर्धन छमता आईए हम समझ लेते हैं प्यारे बच्चों इसकी आवर्धन छमता इस ध्यान से देखिएगा कि असपस्ट इस असपस्ट ज्यान से देखते हैं कि जब जो यह प्रतिविंब होता है वह असपस्ट द्रिष्ट की नियूंतम दूरी डी पर बनता है यानि हम करते हैं कि जब किसी भी वस्त का प्रतिविंब असपस्ट द्रिष्ट की नियूंतम दूरी पर बनता है तब के ल प्रतिबिम्ब अस्पष्ट द्रिष्ट की निवनतम दूरी D पर बने अस्पष्ट द्रिष्ट की निवनतम दूरी D पर बनता है दूरी दी पर बनता है तब क्या होगा बनता है तब जो आवर्धन चमता होगा M बराबर 1 प्लेस D अपान F हो जाएगा M बराबर 1 प्लेस D अपान F तब कि लिए आवर्धन चमता यह हो जाएगा प्यारे बैचो ठीक और केस नंबर 2 में जब जब जो यह वस्तु है A और B वो मुख्य फोकस पर हो तब जो प्रतिबिम्ब होते है प्यारे बच्चो तब प्रतिबिम्ब अनन्थ पबनता है तब प्रतिविंब A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B-A-B इधी का डाइग्राम, यह रहा इसके सरणरचना का डाइग्राम, सिध्धान्त हमने आपको समझा दिया है, प्यारे बच्चो, उमीद है कि आपको सरल सुचमदर्सी क्लियर हो गई होगी, अब हम चर्चा करेंगे सयुक्त सुचमदर्सी की, जो की आपके ग्जाम में, सयुक् घृता है, तो प्यारे बच्चो, ध्यान से देना, देखना बार-बार मैं बता रहा हो कि आपके उइसे बार पूश्च सकता है, तो मैं आज फिर से बता दे रहा हूं, तो ध्यान से देखना, भाई यह एक ऐसा हिंत्र होता है, जिसकी सहायता से अधिक, यानि छोटी से छो भी वस्तों का बड़ा प्रतिविम प्राप्त करके हम लोग क्या करते हैं देख पाते हैं प्यारे बच्चो ध्यान देना यह जो होता है सरल सुचमदर्सी के तुलना में इसकी आवर्धन चमता अधिक होता है प्यारे बच्चो ध्यान से देखना यानि इसकी आवर्धन चमता सरल सुचमदर्सी के तुलना में अधिक होती है अब इसकी सनचना क्या होता है तो सनचना अर्था बनावट ये बना कैसे होता प्यारे बच्चो तो इसमें दो उत्तर लिंस लगे होते हैं दो उत्तर लिंस लगे होते हैं एक छोटा उत्तर लिंस होता है एक बड़ा उत्तर लिंस होता है प्यारे बच्चों और ये दोनों लिंस एक नली के सहारे लगे हुए होते है एक नली के सहारे क्या होते हैं लगे हुए होते है अर्थात हम कह सकते हैं कि इसमें एक बेलनकार नली होता है बेलनकार नली के एक सीरे पर एक छोटा सा लिंस लगा होता है और बेलनकार नली के दूसरे सीरे पर एक बड़ा लिंस लगा होता है जो छोटा वाला लिंस होता है उसे हम अभिद्रिस्टिक लिंस कहते हैं और जो बड़ा वाला लिंस होता है उसे हम नित्रिका लिंस कहते हैं प्यारे बच्चो अर्थात जो आख के पास लेंस रहता है जहां पर हम लोग आख को रख कर वस्ट को देखते हैं यानि आख के पास रहने वाले लेंस को नित्रिका लेंस और वस्ट की तरफ रहने वाले लेंस को अभिद्रश्चक लेंस कहते हैं खास बात यह होता है प्यारे क्या होता है वही द्वारक होता है इसका ब्यास यह वाली लाए से लेके यहां तेक बार इसकी सरेनचना और बनावठ हम फिर से समझ लेते हैं प्यारे बच्छों एक इसमें बेलन कार पाइप होती है, बेलन कार पाइप के एक सीरे पर अभिद्रिस्यक लिंस लगा होता है, तथा दूसरे सीरे पर नित्रिका लिंस लगा होता है, नित्रिका लिंस काफी बड़ा होता है, और अभिद्रिस्यक लिंस छोटा होता है, प्यारे बच्चों, अब ध्यान से देखेगा साथ में नेत्रिका लिंस के फोकस पर एक क्रांस तार लगा होता है और साथ में अब नेत्रिका लिंस वाले पाबेलन में या हम कह दें, साथ में एक दंड चक्र व्यवस्था लगा होता है. अब आप सोच रहा होँगे सरजी, कि अखिर ये क्या होता होगा, भाई हम इसकी सहायता से, ये जो पतली वाली नली है, इसको हम पतली वाले नली को अंदर की तरफ घसका सकते हैं, या बाहर की तरफ भी घिसका सकते हैं यानि हम कहा सकते हैं प्यारे बच्चो कि इस डंड चक्र की व्यवस्ता से इस डंड चक्र की व्यवस्ता से हम इस पतली वाली नली को पीछे भी ले जा सकते हैं और पतली वाले नली को आगे भी ले जा सकते हैं तो यह इस प्रकार इसकी क्या होती है, बनावट होती है, इस प्रकार इसकी क्या होती है, सनजना होती है, प्यारे बच्चों, एक बार फिर से हम समझते हैं, कि इसकी सनजना क्या होती है, ध्यान से देखना मैं जो जो लाइने बोल रहा हूँ, वो वो लाइने आपको चित्मे दिखाई पड़े ही नहीं इसमें एक بेलनकार पाइप होता है बेलनकार पाइप का एक सिरा पतला और एक सिरा काफी मोटा होता है मोटे वाले सिरे पर नित्रिका 6000 लगा जाता है बात इतनी क्लियर हो गई प्यारे बच्चों तथा एक इसमें डंड चक्र व्यवस्ता लगा होता है और एक क्रांस तार लगा होता है डंड चक्र की व्यवस्ता की मदश से पतली वाली बेलन को पतले वाले नली को हम चोड़े वाले नली में आगे या पीछे क्या कर स गसका सकते हैं और आगे साथ में सुनीएगा प्यारे में क्राण सतार क्यूं लगा होता है प्यारे बच्छोत सर्णचना इसके बारे में आप अराम से लिख सकते हैं उमीद है का आप चितर देखकर इसे सकते हैं या तो अगर आप चाहो तो मैं सनचना लिए पर दढ़ा होगा आप वहां से नोट कर लेना प्यारे बच्चो इसके लिए खेद है जो हम लिख नहीं पा रही है ठीक है अब हम बात करते हैं इसके क्रांस तार क्यों लगा होता है सबसे पहले अगर माल लिजे मैं आपको ये देदू आप देखोगे कैसे तो सबसे पहले प्यारे बच्चो ये जो नित्रिका लेंस होती है नित्रिका लेंस को हम इस प्रकार समायोजित करते हैं नित्रिका लेंस को हम इस प्रकार समायोजित करते हैं कि नित्रिका लेंस में ये क्रांस तार आपको दिखाई पड़े यानि अगर हम माल लेते हैं ये हमारी चोड़ी बेलन कारपाइप हो गई ये पतली बेलन कारपाइप हो गई अब हम इसको इस प्रकार समायोजित करें कि ये जो नित्रिका लेंस के सामने क्रांस तार लगा हुआ है ये क्रांस तार आपको नित्रिका लेंस में दिखने लगे आप समझ पाएं प्यारे बच्चो यानि हम कह सकते हैं कि इस दंड चक्री की वेवस्ता से इस नित्रिका लेंज को आगे या पीछे खिसका कर इस प्रकार बेवस्तित करें कि ये क्रांस तार ये जो क्रांस का तार है न वो नित्रिका लेंज में आपको दिखाई पड़े लगे पहला step यह है यानि हम कह सकते हैं कि यह कार्य कैसे करता है प्यारे बच्छों यह कोई आपको नहीं बताने वाला ध्यांस दिखेगा यानि हम समायोजन कैसे करते हैं इसकी तो step one step one हम clear करते हैं step first में क्या करना है नित्रिका लेंस को इस प्रकार समायोजित करें कि नित्रिका लेंस में क्रांस तार दिखाई पढ़ने लगे क्रांस तार दिखाई पढ़ने लगे क्रांस तार दिखाई पढ़ने लगे क्या इतनी बात खिलियर हो गई आपके पहला step ट्रांस अतार आपको नित्रिका लेंस में दिखाई पड़ना चाहिए सेकंड इस्टेप क्या होता है अब हमको जिस वस्त को देखना है वो वस्तु अभिद्रिस्यक लेंस के फोकस दूरी से अधिक दूरी पर हो समझे आप यानि सेकंड इस्टेप में सेकंड में क्या करना रहता है कि यह जिस वस्त को हम देख रहे हैं वस्तु अभिद्रिस्यक लेंस के फोकस दूरी से अधिक दूरी पर हो तो यह सेकंड इस्टेप में वस्तु अभिद्रिस्यक लेंस के फोकस दूरी से फोकस दूरी से आधिक दूरी पर हो क्या हो प्यारे बच्चो आधिक दूरी पर हो क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो गई यानि सेकेंड इस्टेप में यह जो वस्तु है वो अभिद्रिस्यक लेंस के फोकस दूरी से अधिक दूरी पर हो तब तब इस वस्तु का जो प्रतिविंब होता है प्यारे बच्चों वो क्रांसतार पर ही क्या होता है बन जाता है तो थर्ड इस्टेप में क्या होता है इस प्रकार इस प्रकार वस्तु का प्रतिविंब वस्तु का प्रतिविंब क्रांसतार पर बन जाता है क्रानस्तार पर बन जाता है तो उमीद है फिए बच्चोब कि अगर अब आपको अगर ये दुर्बिन il दिया जाक यह सजूंत सुचमेदर्स्धी दे दिया जाक तो आप आराम से का उपयोग कर सकते हैं फिराइ तो आप इसका स्क्रिन सॉट लीजेगा अब हम बात करेंगे इसकी क्रिया विधी की अर्थात इसमें प्रतिविम कैसे बनता है और इसके लिए डरिवेशन प्राप्त करेंगे इसके लिए सुत प्राप्त करेंगे तो आप इसके एक भाग का स्क्रिन सॉट ले लीजेगा अब आपके एक्जाम में डाइग्राम गलत होने का कोई भी चांस नहीं होगा पैरे बच्चो और ध्यान देना कि डाइग्राम को सदो पिंसिल से बनाइएगा जिससे कि जहां पर गलत हो आप वहां पर उसका सुधार कर सको यदि आप पैंसे बनाएंगे तो आपके डाइग्राम गलत होने का मतलब होता है पैरे बच्चो कि आपके डिरिवेशन में समस्याएं आ जाएंगी तो पैरे बच्चो आईए हम समस्य प्रतविय में कैसे बनता है सभी सुछमदर्थी में तो सबसे पहले इसमें एक अभिद्रिस्यक लेंस और एक नित्रिका लेंस लगा होता है जैसा कि हमने बनाओट में भी बात किया था पैरे बच्चो अब उसके सामने क्या होता है कि मैंने वहाँ पर फर्ष्ट लाइन बोला था कि जो भी कोई वस्तु होता है वस्तु यहाँ पर कोई A और B है जो कि अभिद्रिस्यक लेंस के मुख्य फोकस से अधिक दूरी पर इ अभिद्रिस्यक लेंस के मुख्य फोकस से अधिक दूरी पर है अब यहाँ से दो प्रेकास केंड़े चली एक मुख्यच के समानतर प्रेकास केंड़े चल रही है और एक प्रेकासी केंडर ओसे होकर जा रही है अब यह दोनों प्रेकास केंड़े यहाँ पर जाकर मिल रही ह नित्रिका लेंस के मुख्य फोकस और प्रकासिक केंद्र के बीच में इस वस्तु AB का प्रतिविम A1 और B1 बन जाता है प्यारे बच्चो अब जो ये A1 और B1 प्रतिविम बनता ये वास्तुविक और उल्टा होता है परंतु ये जो A1 और B1 प्रतिविम होता है नित्रिका लेंस के लिए आभासी वस्तुका प्रतिविम बनता है क्या इतनी बात आपकी क्लियर होई प्यारे बच्चो अब सूचिए कि A2ES B2ES कैसे बनता हर अब ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, यहाँ से यह जो A1 और B1 है इसके लिए आभासी वस्तु का कारिक कर रहा है प्यारे बच्चों, अब यहाँ से देखे, यहाँ से दो प्रकास कींडे निकली और यह जो दोनों प्रकास कींडे है यह नित्रिका लिंस पे पढ़ी है अब नित्रिका लेंज पर पढ़ने के पस्चात ये मुख्यच के क्या हो गई समानतर हो गई अब देखिए ये दोनों प्रेकास किंड़े प्यारे बच्चो आगे आप चाहे जितना बढ़ाते चले जाएंगे आगे पर मिलने वाला नहीं है तो इसलिए इन दोनों प्रेकास क किंड़े को हम पीछे की तरफ बढ़ाते हैं प्यारे बच्चो जो कि वस्टू के पीछे वस्टू के पीछे एडबल डेस बीडबल डेस पर क्या कर जाता है प्रतिछेद कर जाता है प्यारे बच्चो अब आप कर रहे होंगे सर इतनी लागने आपने क्यों खीचा तो प्य यह नित्रिका लेंस के प्रकासिक केंद्र से जब होकर आती है तो यह जिस मार्ग से आई रहती उसी मार्ग में वापस लोड़ जाती है तो इस प्रकार और A1 B1 वस्त का प्रतिविम्ब A double dash B double dash प्राप्त हो जाता है प्यार बच्चों फिर से हमें इसके क्रिया विधी को समय लेते हैं कि यार इसमें प्रतिविम्ब कैसे बनता है सबसे पले हम क्या करते हैं कि जिस वस्तु को हमको देखना रहता है वो वस्तु यहां पर A B है तो म नित्रिका लेंज के मुख्य फोकस और प्रकासी किन्दर के मध्य बनता है प्यारे बच्चों और A1 B1 प्रतिविम्ब नित्रिका लेंज के लिए आभासी वस्तु का कारिक करता है और इस A1 B1 का प्रतिविम्ब वस्तु के पीछे A double dash A double dash और B double dash काफी बड़ा प्रतिविम प्राप्ठ हो जाता है प्यादे बच्को इसी प्रेकार सही कि प्रतिविंभाप का प्राप्ठ होता है अगर लिखा घुए पर चाहिए बताया है उसको स्क्रीनक स्क्रीन पर लिखा अदिखाई पर दो वहाँ से नोट कर सकते हैं अब हम बाते करेंगे इसके आवर्धन चमता के ब्यंजक्का तो चलिए अब हम बात करेंगे आवर्धन चमता निकालने की बात तो मान लेते हैं प्यारवच्चो माना जो वस्तु एबी है वस्तु एबी है उसके द्वारा एबी जो माना जो फी छोटा है बहुत ही छोटा वस्तु AB है और जिसका प्रतिविम बना A1 और B1 तो प्यारे बच्चो जो A1 B1 है A1 B1 का जो प्रतिविम है A++ B++ है तो माना A++ और B++ द्वारा नित्रिका लिंस पे बना जो दर्सन कोड है प्यारे बच्चो उसे हमने बीटा का नाम दे दिया किसका नाम दे दिये बीटा का नाम दे दिये तो आईए अब हम आवर्धन चमता के लिए बेंजक का बात करेंगे तो आईए समस्ते हैं बेंजक क्या होता है तो गाईश हम बात करेंगे आवर्धन चमता की बात तो आवर्धन चमता में समझते हैं किसी भी प्रकासी क्यंद की जो आवर्धन चमता होती है प्यारे बच्चों वो क्या होता है यार मैंने बताया न कि प्रतिविम्ब द्वारा बना दर्शन को बीटा है माना A double dash B double dash द्वारा बना दर्शन कोड क्या बना दर्शन कोड तो बना दर्शन कोड जो है मुझको नाम दे देते हैं बीटा ठीक अब ध्यान से देखना A1 और B1 A1 और B1 नेत्रिका लेंज के लिए आभासी वस्तुका कारी कर रही थी ना कि प्यारे बच्चो ये आपका वस्तुका कारी कर रहा है तो A1 B1 के बराबर हमने इस आभास इस प्रित्विम पर एक चांप काट लिया जो की A double dash B3 के क्या है बराबर है तो प्यारे बच्चो अब हम मान लेते हैं कि इस वस्तु A1 और B1 या A double dash B3 के दोरा जो बना कोड दर्सन कोड है उस कोड को हमने नाम दे दिया अलफा ये दिखाई पड़ा है तो हम कह सकते हैं क्या लिख सकते हैं कि A1 B1 आभासी वस्तु आभासी वस्तु A1 B1 या A1 B1 या उसी के बराबर कोण है प्यारवच्चो A double dash B3 A double dash B3 के दोरा बना दर्सन कोड बना दर्सन कोड अलफा क्या माल लेते हैं प्यारवच्चो अलफा है तो अब आवर्धन चमता क्या हो जाएगा तो संयुक्त सुच्मदर्सी की संयुक्त सुच्मदर्सी की आवर्धन चमता संयुक्त सुच्मदर्सी की आवर्धन चमता यम बराबर होगा बीटा बटे अलपा समीकर नंबब ए अब हम प्यारे बच्चो बीटा और अलपा की बेलू निकालके समीकरन एक में रख देंगे तो चलिए बीटा हम निकालते तो बीटा कौन से तिरभोज में है प्यारे बच्चो में तो नीखैंगे बीटा जो है अतियंत व्रभुशמח कोड है इसलिए प्यारे बच्चो चुकि पीटा अतियंत क्या है सुचमाँ जो बीटा होगा हो टैन बीटा के बराबर होगा, टैन बीटा का फामुला होता है, प्यारे बट्चों लंब बटे आधार, अब देखे, यहां लंब कोन है, प्यारे बच्चों देखे, तो कोड के सामने वाली भुचा लंब होती है, तो लंब कोन है, ए, डबल डैस, बी डबल डैस, चित्न में ध्यान से लेंगे अलफा कोन है प्यार बच्छों हमने और इसे निकाल लें चाहे हम एम डबल सकते हैं कोई दिखत निकद नहीं किसी से भी largest किस से निकाला यह निकाल लेते हैं जो नोधर निको ए से बहुत held morio जब यह अते हैं तो सुचमकोड है अते हैं जो अलफा होगा वो किस के बराबर हो जाएगा टैन अलफा के और अलफा जब टैन अलफा के बराबर होगा तो टैन अलफा का फार्मूल होता है लंब बटे आधार अब ध्यान दिजी जो लंब है प्यारे वैच्चो वो इस बार A डबल डएस बीथरी है और जो आधार है वो पूरा यहां से डबल डएस से लेके ई तक है तो क्या हो जाएगा ए डबल डएस ई हो जाएगा यह समीकरण नंबर क्या आगया तिन अब समीकरण दो और तीन से बीटा व अलभा का मान समीकरण एक में रखने पर तो गई समीकरण एक क्या है आपका यही है तो भाई है एम बराबर क्या हो जाएगा बीटा बीटा के अस्तान पर रखते हैं तो ए डबल डैस बे डबल डैस बटे क्या हो जाएगा ए डबल डैस ए ठीक इंटू ध्यान देना अब इंटू आप कहा करें पर या अलफा का माल रख रहा है देखे अलफा का माल क्या है ? इंटू ए अबलड pourquoi चलाएगा तो इंटू में आ जाता है तो इंटू क्या हो जाए इंटू क्या हो जाएगा ? आपके साथ Group टैप ऑप देखे यह दूनों चीज accumulated तो आपके पास क्या आगया यम बराबर A double 10 B double 10 पूरे के बटे क्या आगया दोस्तो A double 10 B3 अब ध्यान से लिखना जो ये A double 10 B3 है वो वस्तू A B के क्या है बराबर है वस्तू A B के क्या है बराबर है तो यहाँ पर हम माल लेते हैं कि माल लेते हैं प्यारे बच्चो जो a double dash b3 है वो वस्तु a b के क्या है बराबन है तो जैसे ही a double dash b3 जहाँ है वहाँ पर क्या हो जाएगा a double dash b double dash और बटे क्या हो जाएगा प्यारे बच्चो a b यह आगे अब जो ये समी करण आया है इस समी करण में हम लोग क्या करेंगे a1 b1 से गुड़ा और a1 b1 से क्या करते हैं भाग दे देते हैं तो ध्यान देना यहाँ पर क्या लिखेंगे प्यारे बच्चो a1 b1 से गुड़ा वह भाग करने पर अब जैसे ही आप गुड़ा और भाग करेंगे तो क्या मिल जाएगा यारो देख लो तो M बराबर मिल जाएगा A double dash B double dash बटे कितना है A B है तो गुड़े क्या कर देते हैं A1 B1 और बटे A1 B1 थोड़ा सा इसको क्रम से कर देते हैं बस तो बिवस्तित करते हैं तो A double dash B double dash और ये वाला ची जहां लाते हैं तो A1 B1 आ जाएगा और गुड़े उपर क्या है A1 B1 है बटे क्या हो जाएगा A B तो प्यारे बच्चों अगर आप देख पा रहे होंगे जो A double dash B double dash है A double dash B double dash और बटे A1 B1 तो A1 B1 आभासी वस्तु है और A double dash B double dash इसका प्रतिविम्भ है और जो यहां A1 B1 है ये A1 B1 इस वस्तु का प्रतिविम्भ है और A1 B1 है यह नित्रिका लेंस की आवर्धन होगा और यह अभधिर्ष्यक लेंस की आवर्धन होगा क्यों क्योंकि यह अभधिर्ष्यक लेंस द्वारा बना प्रतिविंब की लंबाई है और वस्त की लंबाई है यह नित्रिका लेंस द्वारा बने प्रतिविंब की सकते हैं तो हम अर्थात लिख सकते हैं अब लाश्ट वाला जो फार्मूला आईगा वो आजायेगा क्या? यहां से द्यान से देखना प्यार बच्चो पिर अभी हम टॉपिक बदलने वाले हैं तो इसको move करेंगे तब हम आगये आएंगे ना? तो यह आ जाता है यह तो समीकर नंबर 3 तक आप लोग बना लिये थे यह समीकर नंबर क्या हो जाता है 4 हो जाता है ठीक अब अगर हम इसको V और U के पदों में लाना चाहें तो क्या हो जाएगा प्यार बच्चो तो हमने एक फामूला इससे पीछले पढ़ा था कि भया M बराबर I बटे तो O होता है ठीक प्रतिविंग मलंबाय उसकी उसके साथ साथ हमने यह भी पढ़ा था प्यार बच्चो V अपान U भी होता है क्या होता है V अपान U भी होता है इस बात को ध्यान देना साथ में प्यार बच्चो एक दरपड के लिए पढ़े थे और एक आपने लिंस के लिए तो लिंस के लिए तो यह पढ़ा था और दरपड के लिए माइनस V बटे U पढ़ा होगा ठीक तो अगर हम बात करें इसी को V और U के पदों में तो इसको भी हम U के पदों में लिख सकते हैं जैसे मैंने कहा कहा कि दीखे A double dash तो प्यारे बच्चों जो A double dash है या A1 B1 है तो दीखें आप क्या करें A1 और B1 को आप क्या करें V not क्या करें V not अर्थात अगर हम समझना चाहें तो क्या लिख सकते हैं अगर मुझे यमयो हटाना है नह 1949 हम है मैं बार बार कर आऊ करा। इसमाल M 라고 मताओ पहले ये लिंस के बाई तरफ है या लिंस के दाई तरह है द्यान से देखना यह लेंस के दाईं तरव है तो लेंस के दाईं तरव की दूरी यह धनात्मक होती है, ठीक ति है यह चीज आपका प्लस हो जाएगा V0, बटे U, तो U कितना है प्यरton U0 है यानि यमो के अस्तान पे वी नाट बटी यू नाट रख सकते वी और यू के पदों में अगर ऐसे ही मुझे नित्रिका लेंस की बात करनी हुई तो एम इक्वल टू कितना हो जाएगा तो या नित्रिका लेंस के लिए जो प्रतिभी में की दूरी है वो कितना है डी है प्रतिभी में की दूरी कितनी है डी है तो ध्यान देना यह दरपड के बाएं तरफ है दरपड के बाएं तरफ तो दरपड के बाएं तरफ की दूरी क्या होती है रडातमक होती है एक बात यहां आपने यह दरपड के बाएं नापा है यह चीज क्या हो जाएगा माइनस हो जा बाए है तो माइनस हो जाएगा और जो वस्त की दूरी हो कितनी है यूई है तो ये भी माइनस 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 से केंसी अर्थात एम एक्वल टू क्या लिख सकते हैं डी अपान यूई तो प्यारे बच्चो हम यमो को हटा के ये चीज रख सकते हैं तो ये चीज हम वहाँ पर प्यारे बच्चो यहाँ प्यारे बच्चो यहां आप मैंने अलग से बता दिया है तो चलो अगर हम रखते हैं तो मे के डी अपान यूपी तो प्यारे बच्चों ये रहा आवर्धन चमता का फामुला इसे आप चार नंबर ना बनाईए समीकरण बलकि समीकरण नंबर चार इसे हम बनाएंगे आप इससे पहले इसका एक स्क्रिंशॉट ले ले जिएगा फिर अब हम बाते करेंगे बिसेस इस्ति की ध्यान देना प्यारे बच्चों अगर आपके एक्जाम में ऐसे पूस्ता है कि स्यूट सुचमदर्सी की आवर्धन चमता का भेंजग प्राप्त किजिए तो आपको यहां तक ले आके छोड़ देना है अगर वो आगे कंडिशन देता है तो आप कंडिशन आगे लगाई प्यारे बच्चों उमीद है कि आपको यह फूल डेरिवेशन समझवाया होगा यदि कहीं पर कोई डाउट है तो एक बार मैं फिर से रिपेट कर लेता हूं प्यारे बच्चों जहां से देखना हमने यहां से शुरुगात का था स्यूंग तुसुचमदर्सी की आवर्धन orgeellen चन्ता βीटा 5 अलफा होताँ बीटा क्या होता है प्रतिवीमदर्वारा मानोगने त्रिपी बनादर संकोल होता होता आउल्फा वश्त द्वारा बना दर संकोल होता है तो प्यारे बत्यों whistle को पहले बीटा की बेलो निकान गने थी थी तो बीटा किसतर वैस्त वी डैंस और जो बीटा बनाथ hago the जो बीटा के क्या होजाएगा पर अब पूरा देश अब पूरा देश से अब यह देश को देश प्रीकर नंबर दो हो गए उसी प्रिकार वमने निकालह अबत्यूसरial 525 समीकर्ण दो और तीन से बीटा अलफा कामान समीकर्ण एक में रखत ये दो पक्ष कैंसल हुए तो प्यारे बच्चों ने देखा कि जो यह दबलडवीथी थरी है वह एबी बराबर है यह वर्स्तू एबी के बराबर चाप काटा गया ध्यान से देखना प्यारे बच्चों मैं बार-बार बोल लाहुँ यह चीज इसके बराबर है भले आपको चित्र में थोड़ा सा बड़ा दिख रहा होगा बता दे रहें यह इ चंता आ गई भी है एमो और एमी के पदों में जो यह समय करा राया अब हम यमी को वी और यू के पदों में बतला जो कि मैंने यहां पर बताया प्यारे बच्चों यमो बराबर क्या होगा वी ओ बटे यू नाट कैसे क्योंकि प्रतिविम की दूरी वी नाट था और वस्त की दूरी यू नाट था तो वी बटे यू नाट माइनस कहा सा चिन्ध परिपाटी से उसी प्रकार प्यारे बच्चों में नित्रिका लेंस की आवर्धन चंता प्राप्त की और उसको वी और यू के पदों में रख दिया यहां पर डेरिवेशन सवाब्त होता है यदि आप से इस्पेसल केसे पूछ लेता है तो आप एकजाम में वहां पर बताएंगे तो आप इसका एक स्कूर लेजेगा प्यारे बच्चों फिर हम बाते करेंगे इस्पेसल केसे की है तो प्यारे बच्चों जो इस्पेसल केस है वो सबसे पहला इस्पेसल केस है कि यदि जो प्रिकाल इसके असपर्ष्ट द्रिष्ट की नियुन्तम दूरी डी पर बने यानि तब क्या होता है तब जो प्यारे वैच्चो जो वी होता है जो वी होता है वो किसके बराबर हो जाता है डी के चिन परिपार्टी से देखेंगे तो माइनस डी आएगा और जो यू होता है वो भी यूई के बराबर हो जाएगा माइनस यूई के जो वस्त की दूरी है वो यूई हो जाएगी माइनस हो जाएगा ठीक और जो एफ होता है वो भी एफ ए के बराबर हो जाएगा किसके बराब के सुत्र से तो लेंस के सुत्र से क्या होगा ध्यान से देखना लेंस का सुत्र क्या कहता एक बटे वी तो एक बटे वी के अस्तान पर कहा है माइनस डी है फिर एक माइनस एक बटे यू तो यू के अस्तान पर माइनस यूई है बराबर एक बटे तो ध्यान से देखना प्यार बच्चो नेत्रिका लेंस के लिए जो फोकस दूरी हो वो क्या होने वाले प्लस होने वाले प्यार बच्चो इस बात को ध्यान देना अब हम करते क्या हैं इधर देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस तो एक बटे माइनस दी प्लस एक बटे क्या हो जाएगा यूई बराबर एक बटे एफ ए यहां तक क्लियर हुआ अब हमको क्या निकालना है यार मुझे यूई का मान निकालना यह चीर उधर चला जाएगा तो एक बटे यूई बराबर आ जाएगा एक बटे F E प्लस एक बटे D क्योंकि माइनस वाला उधर गया तो क्या होगी अब प्लस हो गया अब मुझे तो D बटे UE चाहिए ना यहीं पर D बटे UE का ही तुमान निकाल के रखेंगे तो यहाँ अब D से गुड़ा करोगी तो D D से क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा एक आ जाएगा यानि डी बटे UE का मान वन प्लस डी अपर F E आ गए तो यह मान समीकरण चार में रख दो बस तो लिख देते हैं समीकरण पांच तो समीकरण पांच से डी बटे UE का मान समीकरण चार में रखने पर तो समीकरण चार क्या है एम बराब माइनस वी नॉट बटे यू नॉट तो D बटे UE के अस्तान पे हम रख सकते हैं प्लस D बटे FE यह रहा प्यारे बच्चो इस्पेसल केस का पहला फार्मडा जब प्रतिविम्ब अस्पष्ट इद्ष्ट की नियुंतम दूरी धीपर बंद है तब के लिए भ्यंजक यह होता है अब अगर हम इस्पेसल केस में दूसरी बात कर लें यदी प्रतिविम्ब यदी प्रतिविम्ब कहां पर बने प्यारे बच्चो अनन्द पर बने यदी प्रतिविम्ब कहां पर बने अनन्द पर बने यानि जो प्रतिविम्ब है वो अस्पष्ट इद्ष्ट की नियुंतम दूरी डीपर न बने के अनन्द पर बनेगा तो जो अनन्द पर बनेगा त पर बनने लगे तो वस्तु का प्रतिविम्ब अनंत पर बनेगा एक बार मैं फिर से समझादे ना चाहता हूं कि भाई प्रतिविम्ब अनंत पर तभी बनेगा a double dash b double dash अनंत पर तब बनेगा जब a1 b1 fe dash पर हो और fe dash किसके बराबर F E के बराबर यानि यदि अंतिम प्रतिवी अनन्त पर बने तो वस्तु A1 B1 तो वस्तु A1 B1 नित्रिका लिंस के नित्रिका लिंस के फोकस दूरी पर हो क्या हो फोकस दूरी पर हो अर्थाथ अर्थाथ क्या हो जाएगा प्यारे बच्चो अर्थाथ जो U E है वो F E के बराबर हो जाएगा तो यही चीज हम यहां रख देंगे तो समी के रण चार से क्या आ जाएगा M बराबर माइनस V नाट बटे U नाट जहां U E है वही पर क्या रख दें F E रख दें तो आवर्धन चमता का फामूला मिल जाता है इस प्रकार प्यारे बच्चो इसके जो दोनों केस हैं वो आपके कंप्लिट हो जाते हैं प्यारे बच्चो और आपकी जो दुरदर्सी है सरल सुचमदर्सी और सजिक तो सुचमदर्सी वो आपका प्यारे बच्चो उम्मीद है कि आज की क्लास में जो भी मैंने अभी बताया है अगर कहीं भी किसी भी प्रकार का आपको डाउट नहीं रह गया होगा तो प्यारे बच्चो आप इस सेशन को दोस्तों के पास सेर जरूर कीजेगा और चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजेगा प्यारे बच्को हाँ lecture को start करने से पहले मैंने बोला था कि हम इसी में आपकी अगले दूरदर्सी की भी बात करेंगे पर तो lecture काफी लंबी हो जाने की वज़ा से दूरदर्सी की बात हम next part में करेंगे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे तब तक के लिए आप इसको देखिए और अपने पांच नंबर जो है प्यारे बच्छों तयार कर लेजे मिलते हैं आपको next वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भात थैंक्यू आल डियर स्टूडेंट